नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke.
मकर राशि, आज का दिन आपके लिए अच्छा है सुबह साढ़े दस के बाद। तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान दिन के पहले भाग में रखिएगा। जिन लोगों ने, अगर आप मकर वाले हैं, आप प्रॉपर्टी वगैरह लेकर रखा हुआ है, आप उसको बेचना चाहते हैं तो अच्छा खरीदार भी मिलेगा और लाभ भी होगा। वैसे मेहनत करेंगे, अपने कार्यों के पीछे प्रेम और दूरदृष्टि की भावना रखिए, लालच का जहर नहीं रखना है। और हालांकि लव रिलेशनशिप में आज खुशियां हैं, लोगों से मेल जोल में वक्त बीतेगा, आपकी राय भी मांगेंगे और आप अगर किसी से कुछ कहेंगे तो बिना सोचे समझे मान भी सकते हैं। तो वक्त के साथ चलने के साथ साथ अपनों को भी वक्त देने की आवश्यकता है। आज वक्त थोड़ा अपनों के लिए जरूर निकालें। वैसे तो वैवाहिक जीवन आज के दिन आप, आपका बढ़िया रहेगा। लंबी यात्रा के योग हैं और अगर जैसे थोड़े समय के लिए आप यात्रा टाल भी सकें तो ठीक है, यानी दोपहर के बाद ठीक है। लेकिन वाद विवाद की स्थिति थोड़ी सी दिख रही है, मानसिक थोड़ा तनाव है, इनसे बचिएगा। व्यापारिक भाई लोग जो हैं उनको सावधानी रखने की आवश्यकता है। आपके किसी पुराने साथी से कोई बड़ा धोखा मिल सकता है, तो पहले से संभल कर रहें, आंख बंद कर भरोसा किसी पर भी ना करें। तो आज मकर वाले जो लोग पहले से बीमार चल रहे थे, आज स्वास्थ्य में तेजी से सुधार होगा। कोई भी कार्य विवेक से करें, लाभ होगा। बड़ी समस्या का सामना दिन के पहले भाग में है, बाद में आपको राहत मिलेगी। क्रोध आवेश के अतिरेक से बचिएगा। माँ के साथ रिश्तों का ध्यान रखिए, थोड़ा संभलने की आवश्यकता है। वाणी में जितना विनम्रता रखेंगे उतना ही दिन बढ़िया रहेगा। दिमाग की जगह दिल की सुने। अगर किसी काम को करने के लिए सूझबूझ अगर आपको लेना हो तो, और अपने ऊपर भरोसा रखें। काम बिना किसी बाधा के पूरे हो जाएंगे। कार्यक्षेत्र में धन संबंधी कोई मदद मांग सकता है। संतान को किसी नई नौकरी प्राप्ति के योग हैं और मन की बातें जीवन साथी से आज करते दिखेंगे। तो देखिए, नौकरी जो लोग करते हैं प्रतिस्पर्धा के कारण हल्की फुल्की समस्याएं हैं, ऐसे में सावधान रहें। स्वास्थ्य के मामलों में अगर नशा करते हैं तो इनको छोड़ दें। बिजनेस करते हैं तो कार्य प्रणाली में थोड़ा बदलाव कर सकते हैं, आपको लाभ होगा। और जो युवा वर्ग हैं, पार्टनर से किसी ऐसी बात आप कोई कर सकते हैं लव रिलेशनशिप में कि आपके या पार्टनर आपसे कुछ ऐसा कहेगा कि आपको लगेगा आपके सम्मान को ठेस पहुंचा है, तो ऐसे में तोल मोल कर बोले, कम बोलें पर मीठा बोलें। दिन का पहले भाग थोड़ा भारी चल रहा है, इसलिए पहले से संभल कर रहे हैं। तो आज के दिन सौहार्दपूर्ण संबंधों का आनंद लेंगे। स्वास्थ्य ठीक है और पारिवारिक जीवन में आकर्षण है, लेकिन भाई बहन और माता पिता के साथ रिश्ते स्थिर रहेंगे। पैसों पर नजरें बनाए रखें, बेवजह खर्च ना करें। कहीं पैसा इन्वेस्ट करना हो तो बहुत सोच समझ कर जाइएगा। आज आपका शुभ रंग है फिरोजी और भाग्य साथ निभाएगा करीब 80 प्रतिशत, भाग्यांक आपका चार है। तो आज जो लोग विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई पर फोकस बनाए रखें और पढ़ाई लिखाई पे जितना मेहनत करेंगे उतनी बड़ी सफलता मिलेगी। वैसे लव लाइफ बहुत अच्छा है, रोमांच से भरपूर ये दिन है। वैसे तो अपने कार्यों के प्रति भी थोड़ा और मेहनत करें, ध्यान दें तो ज़्यादा अच्छा होगा। वैवाहिक जीवन खूबसूरत। धन्यवाद।
लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।